आपका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies पे स्वागत है। सब्सक्राइब करने के बाद आप ये बेल आइकन दबाएंगे तो हमारे जितने भी अपलोड्स हैं, जितने भी पॉपुलर अपलोड्स हैं, वो आपके पास ऑटोमेटिक मिलते चले जाएंगे। और साथ में आपको मिलेंगे हमारे सारे पॉपुलर चैनल्स जिसे देखकर आप इंटरटेन होंगे। So please subscribe my channel and please tap the bell.
आपका हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि कुदृष्टि क्या है, या यूं कह लीजिए कि नज़र लगना क्या है, और नज़र किन व्यक्तियों को ज़्यादा लगती है, कैसे जल्दी लगती है और उसे छुटकारा कैसे पाया जा सकता है। कुदृष्टि को ही बुरी नज़र बोलते हैं। तो मैं आपको पहले तो बता दूं कि कुदृष्टि क्या है, नज़र लगना क्या है। किसी अन्य व्यक्ति द्वारा संक्रमित रज तम तरंगों से पीड़ित होने की प्रक्रिया को कुदृष्टि शब्द से माना गया है या जाना गया है, जिसे बुरी नज़र लगना कहते हैं। कोई अन्य व्यक्ति जानबूझकर अथवा अनजाने में हमें बुरी नज़र से पीड़ित कर सकता है या अनजाने में भी हो सकता है। ये कोई बड़ी बात नहीं है कि किसी ने जानबूझ के किया हो। और बुरी नज़र से व्यक्ति को आर्थिक, सामाजिक और शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अगर किसी व्यक्ति को बुरी नज़र लग जाती है तो तुरंत बीमार हो सकता है या उसके कामों में परेशानियां बढ़ सकती हैं। कुछ काम ऐसे हैं जिनकी वजह से बुरी नज़र और बुरी शक्तियां जल्दी हावी हो जाती हैं। नकारात्मकता की वजह से व्यक्ति को मानसिक तनाव का सामना करना पड़ता है, तो इनसे बचना चाहिए। अब किन लोगों को जल्दी लगती है वो भी एक विषय है। यद्यपि अनेक लोग इसे अंधविश्वास समझते हैं तथा ऐसा मानते हैं कि ऐसी घटना का कोई तार्किक अस्तित्व ही नहीं है, किंतु ये ये नहीं समझते कि आध्यात्मिक आयाम के अनेक पहलू हम पर सीधा प्रभाव डाल सकते हैं। और कुदृष्टि किसी को भी लग सकती है। यह कोई व्यक्ति, प्राणी, वनस्पति अथवा निर्जीव पदार्थ भी हो सकता है। तो मैं आपको बताता हूं कि किन्हें अ, मतलब कुदृष्टि जल्दी लग जाती है, वो मैं आपको बता देता हूं। बहुत ज़्यादा परफ्यूम और इत्र लगाना। जो लोग बहुत ज़्यादा परफ्यूम या इत्र लगाते हैं, सुनसान जगहों पर जाते हैं, उसके बाद उन पर बुरी शक्तियां का असर जल्दी होता है। ऐसे लोगों को बुरी नज़र भी तुरंत लगती है। गर्भवती महिलाओं को सुनसान जगहों पर बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। यदि कोई महिला गर्भवती है तो उसे सुनसान जगहों पर जाने से बचना चाहिए। अपने इष्ट देव का ध्यान करते रहने से बुरी नज़र से अच्छा हो सकती है। आपको साफ सफाई से रहना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति साफ सफाई से नहीं रहता है, रोज नहाता नहीं है, तो नकारात्मकता उस पर हावी हो सकती है। तो बुरी नज़र से बचने के लिए रोज सुबह जल्दी उठकर स्नान कर लेना चाहिए, साफ वस्त्र पहने और आपको साफ सफाई से रहना चाहिए।
जब कोई व्यक्ति या स्त्री उत्तेजक वस्त्र पहनती है तब विपरीत लिंग के व्यक्ति के मन में उसके प्रति किसी प्रकार की इच्छायुक्त विचार आ सकते हैं। जब ऐसे विचार मन में निर्मित होते हैं तब उस व्यक्ति के मन में आए इच्छानुसार विचार के कारण रज तम बढ़ते हैं, जो उस स्त्री को तो प्रभावित करते ही हैं और साथ ही वातावरण को भी प्रभावित करते हैं। जलन ईर्ष्यायुक्त विचारों के माध्यम से भी होता है। कुछ परिस्थितियों में कोई व्यक्ति अथवा कोई अनिष्ट शक्ति अन्य व्यक्ति, प्राणी अथवा वस्तु के संबंध में अयोग्य विचार करते हैं अथवा उनकी उन्नति से उन्हें ईर्ष्या होती है, तो ऐसी स्थिति में उत्पन्न नकारात्मक तरंगे व्यक्ति, प्राणी अथवा वस्तु को प्रभावित करती है। कभी-कभी काले जादू किए जाते हैं, काली शक्तियों का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके जो लक्षण हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। लक्षण तो आपको बता ही चुका हूँ कि जो आपके नुकसान जो होते हैं, शैक्षणिक समस्याएं होती हैं, आर्थिक समस्याएं होती हैं, वैवाहिक और पारिवारिक समस्याएं हो सकती हैं, बहुत सारी समस्याएं हो सकती हैं। अभी जैसे उदाहरण बता देता हूँ, जिनकी इच्छा शक्ति कमज़ोर होती है उन्हें जल्दी अट्रैक्ट करता है। जो लोग मानसिक रूप से कमज़ोर होते हैं, छोटी-छोटी बातों में डर जाते हैं, हमेशा नकारात्मक सोचते हैं, वे बुरी शक्तियों की गिरफ्त में जल्दी आते हैं और ऐसे लोगों को बुरी नज़र लगती भी जल्दी है। तो अपनी जो इच्छा शक्ति है वो हमें हमेशा स्ट्रांग रखना चाहिए। अभी हमें करना क्या चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से हम इससे बच सकते हैं। आप हनुमान, एक तो हनुमान चालीसा का पाठ रोजाना यदि आप करते हैं तो आपको बुरी नज़र लगेगी नहीं। लग गई तो हनुमान जी के मंदिर में जाएं और उनके चरणों के सिंदूर का जो तिलक है आप वो लगा सकते हैं। कुदृष्टि दूर करने की अनेक पद्धतियां हैं जिनमें ऐसे पदार्थ प्रयोग में लाए जाते हैं जिनमें अनिष्ट तरंगों को अवशोषित करने की क्षमता होती है। तदुपरांत उन पदार्थों का अग्नि अथवा जल में विसर्जन कर दिया जाता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे नमक और सरसों का प्रयोग होता है, नमक, सरसों और मिर्च का प्रयोग होता है, नारियल का प्रयोग होता है। हालांकि पद्धतियां निश्चित ही कुदृष्टि से प्रभावित व्यक्ति को त्वरित राहत दिला सकती है, किंतु ये अस्थायी उपाय हैं, क्योंकि राहत मिलने के उपरांत पुनः उस व्यक्ति को कुदृष्टि लग सकती है। तो नियमित छह मूलभूत सिद्धांतों के अनुसार साधना करनी चाहिए। तो उससे क्या होगा कि वातावरण से ऐश्वर्य चैतन्य प्राप्त करने की क्षमता हम में कई गुना बढ़ जाती है। फलस्वरूप हमारे चारों ओर एक सूक्ष्म सुरक्षा कवच का निर्माण हो जाता है जो कुदृष्टि से हमारी रक्षा करता है।
कुदृष्टि लगने के विषय में आध्यात्मिक, वैज्ञानिक, सैद्धांतिक एवं कुदृष्टि दूर करना विषय पर जो एक चीज़ें हैं, आप किसी भी गूगल पे जाके आप कोई भी किताब पढ़ के रिसर्च कर सकते हैं।
तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।